स्कूल के दिनों से ही नेता के नाम से मश्हूर मुलायम सिंग यादफ का जन सन 1949 में इटावा के एक गरीब किसान परिवार में हुआ जब वो सात्नी कक्षा में पढ़ते थे तभी उन्हें सोशलिस्ट पार्टी के किसान आंदूलन में जेल जाना पड़ा बाद में वो डॉक्टर राम अनोहर लोहिया के विचारों से प्राभावित हो समाजवादी बन गए मुलायम सिंग को बचपन में कुष्टी का भी शौक था वो 1969 में आगरा मंडल के कुष्टी के चैंपियन बने 1967 में उन्हें सायूत सोशलिस्ट पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ने का मौका मिला और 28 साल की उम्र में सबसे युवा सदसे की रूप में वो यूपी असेंबली में पहुँचे सन 1974 में मुलायम सिंग चौधरी चरण सिंग की पार्टी भारती लोग दल में शामिल हो गए 1975 में एमरजेंसी के दोरान वो 19 महीने जेल में रहे 1977 में जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव जीत कर फिर असेंबली में आए लेकिन 1980 का असेंबली इलेक्शन वो हार गए बाद में वो विधान परिशद में विपक्ष के नेता बन गए सन 1989 में मुलायम सिंग पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री बने दो नवंबर 1990 को आयोध्या में कार सेवकों पर फाइरिंग करवाने के लिए वो काफी चर्चित रहे चंदर शेखर के प्रदान मंत्री बनने पर जनत अदल छोड़ कर वो समाजवादी जनता पार्टी में चले गए लेकिन सन 1991 के चुनाव में हार के कारण उन्हें चीफ मिनिस्टरशिप से त्याक पत्र देना पड़ा सन 1992 में उन्होंने समाजवादी जनता पार्टी भी छोड़ दी और समाजवादी पार्टी का गठन किया सन 1993 की असेंबली इलेक्षन में मुलायम ने बहुजन समाजवादी पार्टी के साथ गठ बंदन कर लिया चुनाव परिणाम समाजवादी पार्टी बहुजन समाजवादी पार्टी गठ बंदन के पक्ष में रहे लेहाजा 4 दिसंबर 1993 को मुलायम सिंग यादव एक बार फिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने लेकिन धीरे धीरे काशिराम से उनके रिष्टे बिगड़ने लगे और मुलायम सिंग के सरकार गिरवा कर काशिराम ने 3 जून को बीजेपी के सपोर्ट से मायवदी को मुख्यमंत्री बनवा दिया आजकल मुलायम सिंग, रैलियां और जनसभाएकर के आने वाले लोकसभा चुनाफ की तैयारी में जुट गए हैं मुलायम सिंग जी सुना आप पहलवान थे और कुस्ती लड़ा करते थे, ये कुस्ती लड़ते लड़ते फिर राजनीत में कहां से आ गए? उसवाद तो सुर्गिन नतू सिंग विधायक थे, उन्होंने का मैंने बहुन नाम सुनाया तो कुस्ती हमको दिखा दो तो हम कुस्ती लड़ गए और उनको कुस्ती हमारी पसंद आ गई, उसी दिन से वो हम से प्रभावित हो गए और आगे चल करके उन्हों नहीं अपने मन से मुझे कहा कि आप मेरी जगरे आपको चुनाया लड़ेगा हम चुनाया लड़े उन्हों लड़ाया और उन्हें इसका सबस्ते में पहली बार हम बिधायक बने आप आठ बार MLA, MLC रह चुके अब लखनू छोड़कर दिल्ली क्यों नहीं आ जाते नेशनल पॉलिटेक्स में अभी दिल्ली आने का मैंने सोचा नहीं था लेकिन अब मैंने यह जो सोचा है कि दिल्ली में समाजवादी पार्टी के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पहुचाएगी हमारा लक्ष है कि अब जो दिल्ली में प्रहनमंती बने और समाजवादी पार्टी के समतर से बने हमारी मर्जी का प्रहामन्ति हो यह हमारी इच्छा है और इसलिए हम पूरी सक्टी अब पार्लमेंट के चुनाव में लगा दी है आपने एक बार का था जब आपको चंशेकर जी ग्रह मंत्री बना रहे थे दिल्ली में कि हम लगनु में मुंखली बेच लेंगे लेकि दिल्ली नहीं जाएंगे यह सही है चर्सेकर जी ने हमसे कहा था लेकि जब चर्सेकर जी को हमने समझा दिया कि अभी हमें लगनुई रहने दीजी तो वो मान गह थे अच्छा आप अपनी पार्टी को गरीबों की पार्टी कहते हैं लेकिन आपको जो दफ्तर लखनों वो फाइव स्टार होटल जैसा लगता है आप समाजबाद के माने यह तरह नहीं कि गंदगी रखना चाहिए अगर साबस्ता बना दिया है दफ्तर तो क्या हम उसमें बैटेंगी वहां तो गरीब ही लोग आएंगे तो गरीबों को भी कभी कभी अच्छी इमारत अगर मिल जाए तो क्या पुरा है आप तो ही कहते हैं कि आपकी सरकार पिछणों की सरकार थी जो जिसमें दलेत और पिछणों की बात मानी जाती थी लेकिन आप पर आरोप है कि आपकी सरकार को उद्योगपती संजा डालमिया, राजबबर और अमर सिंग चलाते थे ये पूरी तरह से कह रहता है जहां तक के संजा डालमिया का सवाल है वो हमारी पार्टी के कोसा डक्ची में हैं, राजबबर के समाजबादी पार्टी के राजबबादी पार्टी के सतस्य भी हैं लेकिन उन्होंने सरकार चलाने में कोई कहीं तखल नहीं दी है जहां तक डुशा आपन Rafi नाम लिया है राजबबर का उन्होंने बेहता समाजबादी पार्टी को समझा और समाजबादी पार्टी में सामद हो गए और राजसभा के मेंबर भी हैं तो साभावे के वो तो हमारी पार्टी के सातियों में से हैं लेकि उन्होंने भी इस तरकार में दखल अंदाजी का कुई काम ने कहा है अगर एमान भी लिया जाए कि राजबबर और संजड आलमिया का इसमाद था तो क्या गलती थी जब उलाहिम सिंग जी की राजनितिक मुसिवत का वक्त था जब बड़े दिगज और महारती उनका साथ नहीं दे रहे थे संजा डालमिया ने कंधे से कंधे मिलाके उनका साथ दिया राजबुबर ने उनकी जन सभाओं में और हर जगा उनके साथ राजनितिक सहयोग और सहकारता की बात रखी आजकल सुना आप परकास के लोगों खुश करनी की कोशिस में सभाओं में बैकवर्ट से हाथ उठाते हैं कि परकास के लोगों को गाली नहीं देंगे हमारी साथ राय है और हमार समालबादी पार्टी की नीती है अगर हिंदुस्तान की राय नीती करनी है तो सब को लेके चलना है इसलिए हर समाल हम कहते हैं के जो हमारा सहुगी डल था वो गाली जूरू देता था उची जात को लेकर हम उस़े समय उची जात को हम समाल देते थे और इसलिए बहुत ही साइद मनमन में बहुज़ान सहाथ पार्टी लोगों को इस वाथ से परिशानी थी कि जो मुक्खे पोस्ट हैं और की पोस्ट हैं सरकार में उची जाद के पास क्यों है बीजेपी ने जो आकड़े निकाले हैं उसमें कहा गया है कि सतर प्रस्ट यादों को आपने पुलिस में भर्ती करवा है कल्यान सिंग का आरोफ है कि Backwards के नाम पर सर्फ यादों को नोकरी दी गए बिवाज़त करने के लिए कई बार उन्होंने इस तरह के बियान भी दिये